Hello friends, welcome back to my channel Masaale Express. तो आज हम lauki ki barfi बनाने वाले हैं। तो उसके लिए मैंने सबसे पहले लौकी ली है, उसे छील कर अच्छे से रख लिया है। और मैंने मावा लिया है, ये घर में ही बनाया है, आप बाज़ार से भी ला सकते हैं। फिर मैंने काजू लिए और अच्छे से कट कर लिए हैं, और बादाम लिए उन्हें भी अच्छे से कट कर लिया, और गोला लिया उसको अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। फिर हम लौकी को कद्दूकस कर लेंगे। ऐसे ही सारे लौकी को हमने कद्दूकस कर लिया है। और हम कढ़ाई लेंगे और कद्दूकस करे हुए लौकी को डाल देंगे। फिर हम उसको गैस पर रख देंगे और उसे अच्छे से पकने देंगे। और इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे से लग जाएगा। इसे चलाते रहना है जब तक इसका पानी अच्छे से फूक ना जाए। अब इसका पानी ऑलमोस्ट फूक गया है तो इसमें हम चीनी डाल देंगे। मैंने दो कटोरी चीनी डाली है, आप अपने अनुसार कम ज़्यादा चीनी कर सकते हैं। और फिर इसे अच्छे से मिला लें और चलाते रहें। चीनी ने अपना पानी छोड़ दिया और इसे अच्छे से चलाते रहें और इसका पानी फूकने दें। बीच-बीच में इसे चलाते रहें। अब इसका पानी ऑलमोस्ट फूक गया है तो इसमें बादाम डाल दें, फिर काजू भी डाल दें, गोला भी डाल दें और उसे अच्छे से मिलाएं। अब ये अच्छे से मिल गया है तो इसे गैस से नीचे उतार लें और इसमें मावे को ऐड कर दें और उसे चलाते रहें। मावे को अच्छे से मिलाएं। अब मावा इसमें अच्छे से मिल गया है और अब हम एक प्लेट लेंगे, उसे अच्छे से घी से ग्रीस कर लेंगे और फिर इस मिक्सचर को हम उसमें डाल देंगे और अच्छे से स्प्रेड करेंगे। इसे इवनली स्प्रेड करें। ये हमने अच्छे से इवनली स्प्रेड कर लिया और इसे ठंडा होने रख दें। 10 से 15 मिनट बाद ये ठंडा हो गया तो इसे कट कर लें। तो तैयार है lauki ki barfi. तो आप सबको कैसी लगी मेरी रेसिपी? तो आप भी बनाएं और सबको खिलाएं और comment करके बताएं। और प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, share करें, comment करें, subscribe करें मेरे चैनल को।